अगर दोस्तों आपका भी ड्राइविंग लाइसेंस कहीं पर खो गया है और आपको अपने ड्राइविंग लाइसेंस के नंबर पता नहीं है तो इस वीडियो में हम आपको डिटेल से बताने वाले हैं कि किस तरह से आप ऑनलाइन अपने ड्राइविंग लाइसेंस के नंबर पता कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ऑनलाइन ड्राइविंग लाइसेंस नंबर पता करने के लिए सबसे पहले दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन में Parivahan dot G O V dot in website को ओपन कर लेना है। इस वेबसाइट की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी, वहां से भी आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। वेबसाइट के ओपन होने के बाद यहां पर देखिएगा दोस्तों आपको अबाउट के जस्ट आगे ही ऑनलाइन सर्विसेज लिखा हुआ दिखाई देगा। आपको ऑनलाइन सर्विसेज के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप ऑनलाइन सर्विसेज के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिएगा व्हीकल रिलेटेड सर्विसेज के नीचे ही ड्राइविंग लाइसेंस रिलेटेड सर्विसेज आपको सेकंड नंबर पर लिखा हुआ दिखाई देगा। आपको अपने ड्राइविंग लाइसेंस के नंबर पता करने के लिए ड्राइविंग लाइसेंस रिलेटेड सर्विसेज के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप यहां पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। आपको नीचे आना है और यहां पर देखिएगा सेलेक्ट स्टेट नेम आपको लिखा हुआ दिखाई देगा। आपको यहां पर क्लिक करने के बाद अपने स्टेट को यहां से सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं अपने स्टेट को यहां से सेलेक्ट कर लेता हूं। आपको भी यहां से अपने स्टेट को सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देखिएगा आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों देखिए ऊपर ही आपको एक अदर का ऑप्शन दिखाई देगा। आपको अदर के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप अदर के ऊपर क्लिक करेंगे तो थर्ड नंबर पर देखिएगा फाइंड एप्लीकेशन नंबर आपको लिखा हुआ दिखाई देगा। आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा और यहाँ पर देखिएगा एप्लीकेशन नंबर सर्च आपको लिखा हुआ दिखाई देगा। आपको यहाँ पर देखिएगा सेलेक्ट स्टेट के नीचे ही यहाँ पर आपको क्लिक करना है और अपने स्टेट को एक बार फिर से यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट को सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आपको नीचे दिखाई देगा सेलेक्ट आरटीओ। यहाँ पर दोस्तों आपको क्लिक करना है और अपने आरटीओ ऑफिस को यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं अपने आरटीओ ऑफिस को यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ।
यहाँ से मैं अपने आरटीओ ऑफिस को सेलेक्ट कर लेता हूँ। आरटीओ ऑफिस को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको ध्यान देना है, नेम ऑफ the applicant के जस्ट नीचे ही सबसे पहले दोस्तों आपको अपना यहाँ पर देखिएगा फर्स्ट नेम आपको यहाँ पे भर देना है। यहाँ पर दोस्तों आपको ध्यान रखना है, आपको वही नेम भरना है जो आपके ड्राइविंग लाइसेंस में है। फर्स्ट नेम को भरने के बाद यहाँ पर आपको अपना मिडिल नेम भरना है और इसके बाद आपको अपना लास्ट नेम भर देना है। अपने नेम को भरने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आपको डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ दिखाई देगा। आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यानी जन्म दिनांक को यहाँ पे भरना है। इस जानकारी को भरने के बाद दोस्तों आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आपको अपने मोबाइल नंबर को यहाँ पे भरना है। ध्यान रखिएगा जो मोबाइल नंबर आपने ड्राइविंग लाइसेंस अप्लाई करते समय दिया है वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे भरना है, क्योंकि उस मोबाइल नंबर पर एक आपको ओटीपी प्राप्त होगा, उस ओटीपी को आपको आगे भरना है। मोबाइल नंबर को भरने के बाद यहाँ पर देखिएगा यह आपको एक कैप्चा कोड दिख रहा है। इस कैप्चा कोड को आपको यहाँ पे भरना है और कैप्चा कोड को भरने के बाद देखिएगा आपको नीचे एक सबमिट का बटन दिखाई दे रहा है। आपको सभी जानकारी को भरने के बाद सबमिट के बटन पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके सामने आपका सबसे ऊपर देखिएगा एप्लीकेंट फुल नेम, आपको यहाँ पर आपका नेम देखने को मिलेगा और आपका यहाँ पे फादर नेम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। फादर नेम के आगे यहाँ पर देखिएगा आपके ड्राइविंग लाइसेंस के साथ जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस मोबाइल नंबर के लास्ट के चार अंक आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और इसके बाद आपको यहाँ पर देखिएगा सभी जानकारी को चेक करने के बाद आपको गेट डिटेल्स के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप गेट डिटेल के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, तो आपको ओटीपी को किस तरह से भरना है इसकी प्रोसेस हम देख लेते हैं। जैसे दोस्तों आप गेट डिटेल के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे भरना है। इसके बाद आपको सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप ओटीपी को भरने के बाद सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिएगा आपके ड्राइविंग लाइसेंस की सभी जानकारी आपके सामने आ जाएंगी। यहाँ पर देखिएगा सबसे ऊपर आपको एप्लीकेशन नंबर लिखा हुआ दिखाई देगा। इसके बाद यहाँ पर भी देखिएगा आपको एप्लीकेशन नंबर, आपका नेम, डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पर देखिएगा आपको यहाँ पर आपकी फ़ोटो और यहाँ पे सिग्नेचर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देखिएगा इस सभी जानकारी के साथ ही आपको यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस नंबर भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप आसानी से अपने मोबाइल फ़ोन के द्वारा ही सभी प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करने के बाद अपने Driving Licence Number मात्र कुछ ही मिनटों में घर बैठे आप पता कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।